Hello दोस्तों, your welcome to our YouTube channel Gopal Sharma show. ये वीडियो दोस्तों SOL के रेगुलर के NC web के फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए, सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों हम आपको live demo दिखाएंगे कि किस तरह से आपको question paper को डाउनलोड करना है, किस तरह से आपको अपने आंसर शीट को अपलोड करना है। दोस्तों वीडियो में आपको जो कुछ भी बताया जाएगा इसके अलावा आपको अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में दोस्तों आपको complete information मिलने वाली है। वीडियो में बने रहें। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, OB registration यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं आपके OB exam के लिए। अगर दोस्तों आपने अपना OB registration complete नहीं किया है तो आज से आपकी लास्ट डेट हो सकती है, क्योंकि आपके 21 मार्च से एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। अपने OB exam को किस तरह से देना है दोस्तों, इसका पहला स्टेप होता है आपको SOL के OB portal पे आना। यह है दोस्तों SOL का OB portal. इस पोर्टल पे आने के बाद दोस्तों आपने अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लिया होगा। उसके अंदर दोस्तों आपको एग्जामिनेशन रोल नंबर प्रोवाइड किया होगा। तो दोस्तों उस एग्जामिनेशन रोल नंबर को आपको यहाँ पे फिल करना है और OB registration complete करते वक्त दोस्तों आपने अपना पासवर्ड क्रिएट किया होगा, उसको यहाँ पे फिल कर देना है। फिल कर देने के बाद दोस्तों आपको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको OB exam के दौरान सेम टू सेम ऐसा ही आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर आप देख सकते हैं open book examination click here, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेम यहाँ पे दोस्तों ऐसे टाइमिंग दिखाई गई है। जो भी आपका टाइमिंग रहेगा, मॉर्निंग टाइम या इवनिंग टाइम, वो यहाँ पे आपका टाइम चलता रहेगा। जिस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपका मॉक टेस्ट के लिए एग्ज़ाम दिखा रहा है, ठीक उसी तरह से आपका OB exam के लिए भी यहाँ पे टाइमिंग दिखाएगा। तो जैसे दोस्तों आपका टाइमिंग दिखाएगा तो उसके नीचे क्लिक here का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों नीचे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर दोस्तों ये डाउनलोड पेपर का ऑप्शन दिया गया है, ये डाउनलोड क्वेश्चन करने का लिंक दिया गया है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों जो ये क्वेश्चन प्रोवाइड किए गए हैं, ज़रूरी नहीं है यही क्वेश्चन आपके OB exam में आएंगे। ये मॉक टेस्ट है दोस्तों, ये आपसे OB exam के रिगार्डिंग कुछ भी यहाँ पे मेल या ऐसा कुछ भी एक क्वेश्चन भी आपके OB exam में नहीं आने वाला है, तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है कि ये एग्ज़ाम रहेगा। और दोस्तों यहाँ पर ऊपर आपको एक घंटा का टाइमिंग दिया गया है, जबकि आपको OB exam में 4 घंटे मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको टोटल 4 क्वेश्चन दिए गए हैं, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको अपने आंसर शीट अपलोड करने के लिए 4 क्वेश्चन यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं।
आपके OBE exam में दोस्तों 6 से 5 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, जिनमें से आपको 3 या 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। लेकिन दोस्तों जो टोटल क्वेश्चंस दिए जाएंगे वो यहाँ पर सेम ऐसे ही दिए जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों मॉक टेस्ट में आपके टोटल 4 क्वेश्चन है, इसलिए यहाँ पे 4 क्वेश्चन के ऑप्शन हो रहे हैं। अपने दोस्तों आंसर शीट को अपलोड करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, जैसे पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन के आगे दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रीन कलर का एक लिंक दिया गया है जिसके ऊपर लिखा है ऐड फाइल्स। जैसे दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो क्लिक कर देने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पर दोस्तों फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने आंसर के PDF को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कितनी सारी PDF है, इनमें से आप कोई भी PDF को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों अभी आपकी आंसर शीट अपलोड नहीं हुई है। जैसे दोस्तों आप स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो आंसर शीट होगी वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। इस पेज को दोस्तों एक बार रिफ्रेश करके देख लेते हैं कि आपकी जो आंसर शीट है वो अपलोड हुई है या नहीं। जैसे दोस्तों आपकी आंसर शीट अपलोड हो जाएगी तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपको लगता है कि आपने फर्स्ट क्वेश्चन की जगह सेकंड क्वेश्चन का आंसर अपलोड कर दिया है, सेकंड क्वेश्चन के आंसर की जगह फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपलोड कर दिया है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक टू व्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपने आंसर शीट अपलोड की होगी वो आपके सामने आ जाएगी। और दोस्तों आपको लगता है कि आपने कोई और PDF upload कर दी है तो यहाँ पे आपको डिलीट वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप दोबारा से दोस्तों अपने फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर शीट की जो PDF होगी उसको अपलोड कर सकते हो। आगे के प्रोसेस के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे दोबारा से फर्स्ट क्वेश्चन के जो आंसर शीट होगी उसको अपलोड कर देता हूँ। अपलोड कर देने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे जो ब्लू कलर का लिंक दिया गया है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको फिर से यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के आगे जो आपने आंसर शीट अपलोड की होगी वो यहाँ पे व्यू के बटन पे क्लिक करके आप अपने आंसर शीट को दोबारा से चेक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको लगता है कि आपने जो आंसर शीट अपलोड की है वो गलत है तो उसके आगे दोस्तों यहाँ पर मॉडिफाई करने का लिंक प्रोवाइड किया गया है। जैसे दोस्तों आप मॉडिफाई वाले लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप दोबारा से अपने आंसर शीट अपलोडिंग करने वाले होम पेज पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद दोस्तों दोबारा से आप अपने आंसर शीट को अपलोड करके वही फर्दर प्रोसेस को अगेन पूरा करके दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके जब दोस्तों आप नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक बॉक्स में टिक करना होगा। इस बॉक्स में टिक कर देने के बाद दोस्तों आपको I agree and submit response पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों जब ही यहाँ पे ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपके जो आंसर शीट है वो सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो OBE exam है वो कंप्लीट हो चुका है। आपके मेल आईडी पे दोस्तों जो आपने मेल आईडी दी होगी उस पर एक मेल आ जाएगा कि आपने अपने आंसर शीट को अपलोड कर दिया है।
इस तरह से दोस्तों आपका OBE exam complete होता है। इसके अलावा दोस्तों जो आपको वीडियो में स्टेप बताए गए हैं केवल उन्हीं स्टेप को फॉलो करके आप अपने OBE exam को दे सकते हैं। OBE exam के दौरान दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे जो भी आप अपने आंसर शीट की PDF बनाएंगे वो 7 MB से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और दोस्तों जो आप अपने MB जो भी आपकी PDF होगी आंसर शीट को आपको एक फ़ाइल या फोल्डर में कंप्लीट अच्छी तरह से सेव करके रख लेनी है, जिससे आपको अपने आंसर शीट को अपलोड करते वक्त अपने फाइल को ज़्यादा ढूंढने की कोशिश ना करनी पड़े। इस तरह से दोस्तों आप अपने OBE exam को दे सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।